Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
Bhaj Govindam bhaj govindam bhaj govindam govindam भज मूढ़मते। ये उन दिनों की बात है जब आद्यगुरु शंकराचार्य काशी में विचरण कर रहे थे। उन्होंने देखा कि कुछ लोग शास्त्रों के व्याकरण का रट्टा मार रहे थे और अपने आप को विद्वान साबित करने की कोशिश कर रहे थे। उसी समय आद्यगुरु ने Bhaj Govindam स्तोत्र की रचना की, जिसे मोहमुद्गर स्तोत्र भी कहते हैं। तो आइए सुनते हैं हिंदी में अनुवादित Bhaj Govindam. हे मोह से ग्रसित बुद्धि वाले मूढ़, गोविंद को भजो, गोविंद का नाम लो, गोविंद से प्रेम करो, क्योंकि मृत्यु के समय व्याकरण के नियमों का रट्टा मारने से तुम्हारी रक्षा नहीं हो सकती। हे मंदबुद्धि, धन एकत्र करने की लालसा त्यागो। अपने मन से ऐसी समस्त दुष्कामनाओं का त्याग करो। सत्यता के पथ का अनुसरण करो। अपने परिश्रम से जो धन प्राप्त हो उसी से ही अपने मन को प्रसन्न रखो।
Bhaj Govindam,
स्त्री शरीर पर मोहित होकर आसक्त मत हो। अपने मन से निरंतर स्मरण करो कि ये शरीर मांस, वसा आदि के विकार के अलावा अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। जीवन कमल पत्र पर पड़ी हुई पानी की बूंदों के समान अनिश्चित एवं क्षणभंगुर है। ये समझ लो कि समस्त विश्व रोग, अहंकार और दुख में डुबा हुआ है।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
जब तक व्यक्ति धनोपार्जन में समर्थ है तब तक परिवार में सभी उसके प्रति स्नेह प्रदर्शित करते हैं, परंतु अशक्त हो जाने पर उसे सामान्य बातचीत में भी नहीं पूछा जाता, उसकी उपेक्षा की जाती है।
जब तक शरीर में प्राण रहते हैं तब तक ही लोग कुशल पूछते हैं। शरीर से प्राण निकल जाते ही पत्नी भी उस शरीर से डरती है।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
बचपन में खेल में रुचि होती है, युवावस्था में युवा स्त्री के प्रति आकर्षण होता है और वृद्धावस्था में चिंताओं से घिरे रहते हैं, पर प्रभु से कोई प्रेम नहीं करता। कौन तुम्हारी पत्नी है, कौन तुम्हारा पुत्र है? यह संसार अत्यंत विचित्र है। तुम कौन हो, कहां से आए हो? बंधु, इस बात पर तो पहले विचार कर लो।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
सत्संग से संगरहित, संगरहित से मोह विमुक्त और मोह विमुक्त अवस्था के बाद निश्चलता प्राप्त होती है। उसके पश्चात स्थिर निश्चलता प्राप्त होने से जीवन से मोक्ष की गति प्राप्त होती है। आयु बीत जाने के बाद काम भाव नहीं रहता, पानी सूख जाने पर तालाब नहीं रहता, धन चले जाने पर परिवार नहीं रहता। जैसे तत्वज्ञान होने के बाद संसार भी नहीं रहता।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
धन, शक्ति और यौवन पर गर्व मत करो। समय क्षण भर में इनको नष्ट कर देता है। इस विश्व को माया से घिरा हुआ जानकर तुम ब्रह्म पद में प्रवेश करो। दिन और रात, सुबह और शाम, शिशिर और वसंत बार बार आते जाते रहते हैं। काल की इस क्रीड़ा के साथ जीवन नष्ट होता रहता है, परंतु इच्छाओं का अंत कभी नहीं होता। तुम्हें पत्नी और धन की इतनी चिंता क्यों है? क्या उनका कोई नियंत्रक नहीं है? तीनों लोकों में केवल सज्जनों का साथ ही इस भवसागर से पार जाने की नौका है।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
बड़ी जटाएं, बिखरे हुए बाल और केश रहित सिर, काषाय वस्त्र और भांति भांति के भेष, ये सब अपना पेट भरने के लिए धारण किए जाते हैं। अरे मोहित मनुष्य, तुम इसको देखकर भी क्यों नहीं देख पाते हो? क्षीण अंगों, पके हुए बाल, दांतों से रहित मुख और हाथों में दंड लेकर चलने वाला वृद्ध भी आशा पास में बंधा रहता है।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
सूर्यास्त के बाद रात्रि में आग जलाकर और घुटनों में अपना सर छुपाकर सर्दी से बचने वाला, हाथ में भिक्षा पात्र में अन्न खाने वाला और पेड़ के नीचे रहने वाला भी अपनी इच्छाओं के बंधन को छोड़ नहीं पाता है। किसी भी धर्म के अनुसार मानव गंगा सागर गमन कर, व्रत का परिपालन कर अथवा दान करके भी अगर वो ज्ञान रहित अवस्था में है तो 100 जन्मों में भी मोक्ष की गति को प्राप्त नहीं कर सकता।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
जो मानव देव मंदिर या पेड़ के नीचे निवास करता है, पृथ्वी जैसी शैया पर सोता है, अकेले ही रहता है, सभी संग्रहों और सुखों का त्याग करता है, ऐसे वैराग्य से किसको आनंद की प्राप्ति नहीं होगी? अर्थात सबको आनंद की प्राप्ति होती है। कोई योग में लगा हो या भोग में, संग में आसक्त हो या निसंग हो, पर जिसका मन ब्रह्म में लगा है वो ही आनंद करता है, आनंद ही करता है।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
जिन्होंने भगवत गीता का थोड़ा सा भी अध्ययन किया है, भक्ति रूपी गंगा जल का कण भर भी पिया है, भगवान कृष्ण की एक बार भी समुचित प्रकार से पूजा की है, ऐसे मनुष्य की यम के द्वारा चर्चा भी नहीं की जाती। बार बार जन्म, बार बार मृत्यु, बार बार मां के गर्भ में शयन, इस संसार से पार पा जाना बहुत कठिन है। हे कृष्ण, कृपा करके इससे मेरी रक्षा करें।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
रास्ते में पड़े हुए फटे कपड़े पहनने वाले, पुण्य और पाप से रहित पथ पर चलने वाले और योग में अपने चित्त को लगाने वाले योगी बालक के समान सदा आनंद में रहते हैं। तुम कौन हो, मैं कौन हूं, कहां से आया हूं मैं, मेरी मां कौन है, मेरे पिता कौन है? सब प्रकार से इस विश्व को असार समझकर इसको एक स्वप्न के समान त्याग दो।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
तुम में, मुझ में और अन्यत्र कहीं भी सर्वव्यापक विष्णु ही है। तुम व्यर्थ ही क्रोध करते हो। यदि तुम शाश्वत विष्णु पद को प्राप्त करना चाहते हो तो सर्वत्र समान चित्त वाले हो जाओ। शत्रु, मित्र, पुत्र, बंधु बांधवों से प्रेम और द्वेष मत करो। सब में अपने आप को ही देखो। इस प्रकार सर्वत्र ही भेद रूपी अज्ञान को त्याग दो।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
काम, क्रोध, लोभ, मोह को छोड़कर स्वयं में स्थिर होकर विचार करो कि मैं कौन हूं। जो आत्मज्ञान से रहित मोहित व्यक्ति है वो बार बार छिपे हुए इस संसार रूपी नरक में पड़ते रहते हैं। श्रीमद् भगवद गीता और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर भगवान विष्णु के रूप का निरंतर ध्यान करना चाहिए। अपने चित्त को सज्जनों के संग में लगाकर अपने अर्जित धन से गरीबों की सेवा करनी चाहिए।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
क्षणिक सुख के लिए लोग स्त्री उपभोग करते हैं, जिसके बाद इस शरीर में रोग हो जाते हैं, जबकि इस पृथ्वी पर सबका मरण सुनिश्चित है। फिर भी लोग पापमय आचरण को नहीं छोड़ते हैं। धन अकल्याणकारी है और धन से तनिक मात्र भी सुख नहीं मिल सकता। ऐसा विचार प्रतिदिन करना चाहिए। धनवान व्यक्ति तो अपने पुत्रों से भी डरते हैं, ये सत्य सब जानते हैं।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.
प्राणायाम, उचित आहार तथा नीति और अनीति का विवेकपूर्ण विचार करो। प्रेम से प्रभु का जाप करते हुए समाधि में ध्यान लगाओ, गहरा ध्यान लगाओ। गुरु के चरण कमलों को ही आश्रय मानने वाले भक्त बनकर सदा के लिए ही इस संसार के आवागमन से मुक्त हो जाओ। इस प्रकार मन एवं इंद्रियों का निग्रह कर अपने हृदय में विराजमान प्रभु के दर्शन करो। इस प्रकार व्याकरण के नियमों को कंठस्थ करते हुए किसी मोहित वशीकरण के माध्यम से बुद्धिमान श्री भगवान शंकर के शिष्य बोध प्राप्त करने के लिए प्रेरित किए गए। गोविंद को भजो, गोविंद का नाम लो, गोविंद से प्रेम करो, क्योंकि भगवान के नाम जप के अतिरिक्त इस भवसागर से पार जाने का अन्य कोई मार्ग नहीं है। bhaja govindam bhaj govindam, गोविंदम भज मूढ़मते।
Bhaj Govindam, Bhaj Govindam.